तो ये कन्नड़ भाषा का शिलालेख था दोस्तों, याद रखना है। गड़िया शिलालेख किस जिले में है आपका? बस्तर में है। ओके, याद रखिएगा। गड़िया पहाड़ अलग है, वो कांकेर में है। पीठी या बोबो भी कहते हैं इसको, गोलाकार होता है ये।
गोल ओके। गुरुवार को
छत्तीसगढ़ में ना, छत्तीसगढ़ी भाषा में क्या कहा जाता है? बृहस्पति, ठीक है, इसीलिए इस व्रत का नाम अघलमेली भाटा में दोस्तों, याद रखिएगा।
में दिन बृहस्पति है।
छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा जो है याद रखना है ये है कि इसमें आदिशक्ति माता पार्वती जी की जो है पूजा की जाती है।
मुर्गा बाजार लगता है।
किस देवी की? तो आदिशक्ति माँ पार्वती होता है और इसे चोंडी घाट के नाम से जाना जाता है।
नालों का संगम होता है। तो।
तो वेरी गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आप सबका। मैं सी एस देवी। तो आज हम फिर से देखेंगे दोस्तों नए पर्यटन क्षेत्र, कला संस्कृति, पुरातात्विक स्थल, जो बहुत इंपॉर्टेंट है आने वाले एग्ज़ाम के लिए। कुछ भी पूछ सकता है दोस्तों CGPSC prelims या व्यापम में, तो इसको आप कंप्लीट देखिएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, है ना, ज़्यादा देरी ना करते हुए पहला देखिएगा। देखिए हाल ही में चर्चित सिंदूरगिरी पहाड़ किस जिले में स्थित है? ऑप्शन यहाँ पर है, करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी है जांजगीर चांपा। ओके, याद रखिएगा। तो ध्यान दीजिएगा कि ये सिंदूरगिरी यानी दल्हा पहाड़ ये जांजगीर चांपा जिला में है और ये इकलौता पर्वतीय पर्यटन क्षेत्र है। याद रखिएगा कि ये ज्वालामुखी उद्गार से बना पर्वत है और वही है कि इसकी जो ऊंचाई है, है ना, तेरह हज़ार एक सौ तेईस फीट है और यहाँ सिद्ध मुनि आश्रम भी स्थित है। यहाँ याद रखना है कि सूर्यकुंड भी है, है ना, सूर्यकुंड जिसे लेकर मान्यता है कि इसका जो पानी पी लेता है दोस्तों उसकी जो है हर बीमारी दूर हो जाती है। याद रखना है महाशिवरात्रि और नाग पंचमी के दिन यहाँ पर मेला का आयोजन होता है। याद रखिएगा कि यहाँ संत गुरु बाचा पाशीदास जी ने दोस्तों तपस्या की थी और दल्हा पोड़ी में ही इन्होंने अपना जो है अंतिम उपदेश दिया था। मान्यता है कि दल्हागिरी अथवा सुंदरगिरी के इस पहाड़ पर दल्हा बाना जो है ये विराजमान है और यही है। देखिए इस क्षेत्र में दोस्तों अर्ध नारीश्वर मंदिर और श्री शुद्ध सिद्ध मुनि आश्रम, नाग नागिन मंदिर, कृष्ण श्री कृष्ण मंदिर काफ़ी प्रसिद्ध है। और ये याद रखिएगा है ना कि 11 दिसंबर को यूएनए ने अंतर्राष्ट्रीय पर्वत दिवस घोषित किया है। बाकी याद रखना है कि ये है ना सुंदरगिरी पहाड़ पर्वत है ना और दल्हागिरी पर्वत एक ही है, बाकी दल्हापुरी भी। ओके, याद रखिएगा किस जिले में है। ओके, नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। ये है देखिए राज्य के किस महादेव मंदिर में उज्जैन के महाकाल की भांति श्रृंगार किया जाता है? तो ऑप्शन यहाँ पर है, करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर है जलेश्वर महादेव मंदिर कबीरधाम। ओके, और आपसे छोटा सा विनती है कि आप वीडियो को शेयर किया कीजिए, है ना, छोटा सा विनती है दोस्तों, ताकि सबको इसका फ़ायदा मिले। बनाने में और सर्च करने में काफ़ी मेहनत लगता है दोस्तों, तो थोड़ा सा मेहनत का फल हम भी है ना इच्छा रखते हैं। तो देखिए है ना ज़्यादा, चलिए देखते हैं कि कबीरधाम जिला में दोस्तों पांडातरई नगर पंचायत से लगे जो है डागरिया के फोक नदी में शिवलिंग स्थापित है और इसे जलेश्वर महादेव के नाम से विख्यात है। ओके, और यहाँ उज्जैन के महाकाल के महाकाल को जैसे श्रृंगार करते वैसे यहाँ भी दोस्तों जलेश्वर महादेव को श्रृंगार किया जाता है। और डागरिया में हर वर्ष माघी पूर्णिमा में मेला लगता है। ठीक है, तो याद रखना है, ध्यान देने योग्य बात यह है कि ये फोक नदी कहाँ है, किस जिले में है आपका? तो कबीरधाम। जलेश्वर महादेव मंदिर किस जिले में है आपका? कबीरधाम। ओके, चलिए नेक्स्ट प्रश्न ये है, देखिए राज्य में अहोई अष्टमी पर्व कब मनाया जाता है? यहाँ पर ऑप्शन है, करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए है कार्तिक माह। ओके, याद रखना है। याद रखिएगा दोस्तों कि कार्तिक माह के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को दोस्तों अहोई अष्टमी पर्व मनाया जाता है और इसे अहोई आठे के नाम से भी जाना जाता है। और इस व्रत में दोस्तों सभी माताएं अपने संतान के लिए ये जो है व्रत रखती हैं। अहोई का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? अनहोनी से होनी में बदलने वाली माता। याद रखना ये है कि इसमें आदिशक्ति माता पार्वती जी की जो है पूजा की जाती है। किस देवी की? तो आदिशक्ति माँ पार्वती। ओके, लाइफ टाइम याद रखिएगा, यहाँ जितने भी बताए जा रहे हैं। देखिए हाल ही में चर्चित तिरिया संगम पर्यटन स्थल है ना, ये किस जिले में स्थित है? तो ऑप्शन यहाँ पर है, correct answer option number B है बस्तर। ओके, याद रखिएगा। तो याद रखना है कि ये तिरिया संगम है ना पर्यटन स्थल जो है ये बस्तर जिला में है। और याद रखना है कि जगदलपुर के सबसे निकट वाला जंगल तिरिया माचकोट के घने जंगल में है। और तिरिया नामक जो है संगम स्थल पर सबरी नदी और गणेश बहार नाला का संगम होता है, है ना। और ये यहाँ जगह जगह पिकनिक स्पॉट बनाता है। बाकी याद रखना ये किस जिले में है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न ये है, देखिए हाल ही में चर्चित बिंता गांव या किस जिले में स्थित है? ऑप्शन यहाँ पर है, करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी है बस्तर। ओके, याद रखिएगा। तो याद रखिएगा कि ये बिंता गांव है ना, बिंता घाटी भी बिंता गांव है ना, बिंता घाटी के पास है। और वही है कि 600 साल पहले यहाँ बसे आदिवासी आज भी अपने परिजनों की कब्रों के ऊपर छोटी सी झोपड़ी बनाते हैं। बाकी याद रखना है कि ये किस जिले में है, है ना। मान्यता यही है कि मृतक की आत्मा यहाँ निवास करती है। और है ना, जिला मुख्यालय से कुछ ही दूरी पर बिंता घाटी में 600 साल पहले पापड़ा हांडी उड़ीसा से ना 360 आरण्यक ब्राह्मण जो है परिवारों को यहाँ पर बसाया गया था, है ना। बाकी ये परंपराओं का जो है लगातार निर्वहन करते आ रहे हैं, है ना। ये बाकी सब आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है। बाकी ये याद रखना है कि ये बिंता घाटी या बिंता गांव किस जिले में है। देखिए हाल ही में चर्चित राजा राव पठार मेला राज्य के किस जिले में लगता है? ऑप्शन यहाँ पर है, करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी है बालोद। ओके, याद रखिएगा। तो याद रखना है कि 10 दिसंबर को दोस्तों शहीद वीर नारायण सिंह के शहादत दिवस के अवसर पर बालोद जिला के गुरूर विकास खंड स्थित राजा राव पठार में वीर मेला का आयोजन किया जाता है। कहाँ? तो बालोद जिला में, ठीक है, राजा राव पठार में। और इसे राजा राव पठार मेला के नाम से जाना जाता है, है ना। बाकी याद रखना है किस जिले में है। और यहाँ पर शहीद वीर नारायण सिंह जी की जो है प्रतिमा स्थापित है। ओके, किस जिले में लगता है? बालोद में। ओके, नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। ये देखिए हाल ही में चर्चित चोंडी घाट या किस जिले में स्थित है? ऑप्शन यहाँ पर है, करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी है बस्तर। ओके, याद रखिएगा। तो याद रखने की बस्तर के जो है लोहांडी गुड़ा के पास दोस्तों मारकंडी नदी, इंद्रावती नदी और आंजर नाला का संगम होता है और इसे चोंडी घाट के नाम से जाना जाता है। और बस्तरवासी इसे अपना प्रयाग मानते हुए परिजनों की जो है अस्थियाँ विसर्जित करते हैं, ध्यान दीजिएगा। और यही है कि ये बस्तर जिला के चित्रकूट मार्ग पर लोहांडी गुड़ा के पास स्थित है चोंडी घाट। ठीक है, किन किन नदियों का संगम है? तो मारकंडी नदी याद रखना है, इंद्रावती नदी और आंजर नाला का जो है ये संगम है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। ये है देखिए हाल ही में चर्चित इंजरम नामक गांव यह किस जिले में स्थित है? यहाँ पर ऑप्शन है, करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए है सुकमा। ओके, याद रखिएगा। याद रखना है कि सीमांत गांव, याद रखना है सीमांत बस्तर, सीमांत गांव माफ़ करिएगा सीमांत बस्तर है ये। सीमांत बस्तर मतलब किसको बोलते हैं? सुकमा जिला। और सुकमा जिला का जो है इंजरम नामक जो गांव है, यहाँ इंज ऋषि के कारण ये विख्यात है। और ये वही स्थान है दोस्तों जहाँ भगवान राम जी ने अपने वनवास काल के दौरान ऋषि से आशीर्वाद प्राप्त किया था। और सुकमा जिले के इंजराम जो गांव है इनका नामकरण इंज ऋषि से हुआ, याद रखिएगा। ओके, यहाँ विभिन्न देवी देवताओं के अलावा सप्त मातृका सहित इंज ऋषि की जो है पाषाण प्रतिमाएं हैं और यहाँ हजारों मूर्तियाँ बिखरी पड़ी हुई है। ये याद रखना है कि इंज ऋषि का जो आश्रम है किस जिले में है आपका? सुकमा में, इंजराम नामक गांव में। ओके, देखिए निम्नलिखित में से किस पुरातात्विक क्षेत्र में दो निजी संग्रहालय है? तो ऑप्शन यहाँ पर है, Correct answer option number B है मल्हार। ओके, याद रखना है ये बिलासपुर के अंतर्गत आता है, मस्तूरी के पास। तो बिलासपुर जिला के अंतर्गत दोस्तों मल्हार में दो निजी संग्रहालय है और बाकी यही है। यहाँ आपको लौह पत्र, ताम्रपत्र, प्राचीन जो प्राचीन कालीन सिक्के, शिलालेख, मूर्तियाँ, ये सभी यहाँ पर देखने को मिलेगा। और इस संग्रहालय का जो निर्माण है राष्ट्रपति पुरस्कार प्राप्तकर्ता शिक्षक रघुनंदन प्रसाद पांडे एक का, और एक का जो संग, एक और संग्रहालय है उनका जो है, है ना, उनका जो निर्माण है याद रखना ठाकुर गुलाब सिंह। ठीक है, तो रघुनंदन प्रसाद पांडे और ठाकुर गुलाब सिंह, ओके, दोनों ने एक एक निर्माण करवाया। ठीक है, तो दो निजी संग्रहालय है मल्हार में। ओके, देखिए हाल ही में चर्चित पैरी गौरैया पुरातात्विक स्थल यह किस जिले में स्थित है? ऑप्शन यहाँ पर है, करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी है बालोद। ओके, याद रखिएगा। तो याद रखना है कि ये पैरी गौरैया, ठीक है, गौरैया नामक जो है पुरातात्विक स्थल बालोद जिला के गुंडरदेही नगर से 11 किलोमीटर की दूरी पर पैरी नामक गांव में स्थित है और तांदुला नदी के किनारे ये स्थित है। और बाकी यही है कि पैरी गौरैया के जो है विस्तृत परिसर में हिंदू देवी देवताओं के मंदिरों के अतिरिक्त बौद्ध मंदिर, बौद्ध विहार, गुरुद्वारा, गिरजाघर, मस्जिद, कबीर मंदिर और घासीदास मंदिर है। और वही है यहाँ पर एक लघु संग्रहालय भी है और यहाँ स्थानीय क्षेत्रों से उपलब्ध प्रतिमाएं संग्रहित की गई है। इसमें उमा महेश्वर, भैरव, चामुंडा, कुबेर, महिषासुर मर्दनी, जैन तीर्थंकर, सती स्मारक प्रतिमाएं आदि यहाँ दर्शनीय हैं।
ठीक है। और यहाँ शिवलिंग भी यहाँ संरक्षित है जो एक प्रस्तर से निर्मित है, ठीक है। तो ये याद रखना ये किस जिले में है। ओके, चलिए ये अगला प्रश्न है। देखिए हाल ही में चर्चित गड़िया शिवालय यह किस जिले में स्थित है? तो ऑप्शन यहाँ पर है, करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी है बस्तर। ओके, याद रखिएगा। देखिए कि गड़िया जो है ना शिवालय बस्तर में स्थित है, बस्तर जिला में, याद रखना है। और बस्तर जिला के जिला मुख्यालय से वही सैंतीस किलोमीटर की दूरी पर गड़िया के शिवालय यहाँ है ना, गड़िया के शिवालय के सात सौ साल पुराने जो पुराने शिलालेख है इसको शरारती तत्वों ने तोड़ दिया था, इसीलिए चर्चा में था। याद रखना है कि गड़िया का शिलालेख किस जिले में है आपका? बस्तर में। ओके, और वही है कि ये जो इंद्रावती नदी के उत्तर की तरफ संस्कृत तथा दक्षिण की तरफ यह जो शिलालेख है ये कन्नड़ भाषा में है। और सात सौ सात सौ साल पहले दोस्तों राजा जगदेव भूषण धारावर्ष ने गड़िया में शिव मंदिर का जो है निर्माण करवाया था और तब उन्होंने दोस्तों संपन्न ग्रामीणों से सहयोग प्राप्त किया था। और इस शिलालेख में गड़िया वाले शिव मंदिर निर्माण के दौरान दानदाताओं का नाम जो है उल्लेखित है। ओके, तो ये कन्नड़ भाषा का शिलालेख था दोस्तों, याद रखना है। गड़िया शिलालेख किस जिले में है आपका? बस्तर में। ओके, याद रखिएगा। गड़िया पहाड़ अलग है, वो कांकेर में है। ओके, चलिए ये प्रश्न देखिएगा। निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में नागयुगल, यक्षिणियों, बुद्ध की प्रतिमाएं प्राप्त हुई है? ऑप्शन यहाँ पर है, करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी है, याद रखना है भोपालपट्टनम। ओके, ध्यान दीजिएगा। तो याद रखना है कि बीजापुर जिले के अंतर्गत दोस्तों जिला मुख्यालय से भोपालपट्टनम के बड़े तालाब के पीछे प्राचीन शिव मंदिर के अवशेष बिखरे पड़े हैं। और सुप्रसिद्ध साहित्यकार और जनजातीय संस्कृति के अध्येता लेखक लक्ष्मी नारायण पयोधी के अनुसार यहाँ जमीन पर शिवलिंग, नंदी, नागयुगल, यक्षिणियों, बुद्ध और अन्य देवी देवताओं की जो प्रतिमाएं खंडित अवस्था में बिखरी हुई है। और याद रखना है कि इसी क्षेत्र में भो भोपालपट्टनम जमींदार परिवार की दो भव्य छतरियां भी हैं, है ना, जो देख रेख के अभाव में जीर्ण शीर्ण हो रही है। बाकी ये याद रखिएगा ये किस जिले में है आपका? बीजापुर के भोपालपट्टनम, ठीक है, बीजापुर के अंतर्गत भोपालपट्टनम, ठीक है, जिला बीजापुर। ओके, देखिए हाल ही में चर्चित बोबो या किससे बनता है? ऑप्शन यहाँ पर है, करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए है चावल आटा व गुड़। ओके, याद रखिएगा। तो याद रखिएगा दोस्तों छत्तीसगढ़ के बस्तर अंचल में प्रचलित जो मुख्य व्यंजन है कौन कौन से हैं? तो आरसा पीठा गुड़ और आटे के चावल के मिश्रण से तैयार किया जाता है दोस्तों, और ये एक तली हुई होती है, ठीक है, तली हुई क्या है? ये एक मीठी रोटी है। सनवारी याद रखने कि गेहूं के आटे को दही के साथ गूंथकर तेल में तली जाने के बाद दोस्तों सुखाई जाती है, है ना, इसी को क्या बोलते हैं? सनवारी। गुजिया खाजा, यह गुड़ वाली सूखी जलेबी है दोस्तों, क्योंकि गुड़ और चावल के आटे को मिलाकर जलेबी का आकार दिया जाता है, फिर इसे सुखाया जाता है, ठीक है। तो गुजिया खाजा। चापा लाड़ू, लाई, राजगीर या तिल आदि को दोस्तों गुड़ में मिलाकर बनाया जाता है। ओके, और ये तिल के तिल से बना ये लड्डू को क्या बोलते हैं? तिल, है ना, तिल डुंडा, याद रखना तिल डुंडा कहलाता है, ठीक है। चलिए ये नेक्स्ट है बोबो, देखेंगे चावल के आटे और गुड़ के सीरे को मिलाकर बनाया गया है ना गोलाकार जो है गोल पीठी या बोबो भी कहते हैं इसको, गोलाकार होता है ये का कड़ा मिठाई। तो शक्कर के चूरे को दोस्तों मुर्गे, चिड़िया या अन्य प्रकार के पक्षी का जो है आकार दिया जाता है और इसे कक्कुड़, याद रखना कक्कुड़ मिठाई भी कहते हैं, ठीक है, कक्कुड़ मिठाई। ओके, देखिए चकली, तो चावल के आटे को विभिन्न आकार देकर तलकर निकाला जाता है, उसे क्या बोलते हैं, चकली। केरी, आटे, याद रखना आटे बेसन के मेल से बना गोलाकार चकरी नुमा शक्ल होती है, ठीक है, केरी। पीठा देखिए, देखिए कि गेहूं चावल के आटे को गूंथ कर लोंदा बनाकर है ना खौलते हुए पानी में डालकर मनचाहा आकृति देकर तला जाता है, इसको ही क्या बोलते हैं, पीठा। ओके, बाकी ये सब याद रखिएगा। ओके, चलिए देखिए अगहन व्रत को छत्तीसगढ़ में किस नाम से जाना जाता है, ऑप्शन यहाँ पर है, करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए अगहन बृहस्पति। ओके, याद रखिएगा। तो याद रखिएगा दोस्तों कि घर की सुख समृद्धि की कामना के लिए महिलाएं अगहन व्रत रखती हैं और इस व्रत में दोस्तों मार्गशीर्ष माह के दोस्तों प्रत्येक गुरुवार को माता लक्ष्मी की जो है व्रत रखती हैं। और गुरुवार को छत्तीसगढ़ में ना छत्तीसगढ़ी भाषा में क्या कहा जाता है, बृहस्पति, ठीक है, इसीलिए इस व्रत का नाम अगहन बृहस्पति है। ओके, और कार्तिक स्नान पूर्णिमा के बाद अगहन मास के दोस्तों प्रत्येक गुरुवार को यह व्रत है ना प्रारंभ हो जाता है, गुरुवार से जो है ये व्रत प्रारंभ हो जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। यह है देखिए निम्नलिखित में से कहाँ छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा मुर्गा बाजार लगता है? इंपॉर्टेंट प्रश्न, correct answer option number C है डिलमिली भाटा। ओके, याद रखना है। तो याद रखना है कि बस्तर जिला के डिलमिली भाटा में दोस्तों याद रखिएगा छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा जो है मुर्गा बाजार लगता है। ओके, याद रखिएगा कि बस्तर दशहरा मनाने आई माँ मावली और दंतेश्वरी, माता दंतेश्वरी के दंतेवाड़ा लौटते समय कुछ समय डिलमिली में रुकती है और इस अवसर पर डिलमिली में दोस्तों विशाल वार्षिक मेला का आयोजन किया जाता है। तो सबसे बड़ा मुर्गा बाजार कहाँ लगता है आपका? तो ये आपका डिलमिली भाटा, बस्तर जिला। ओके, चलिए नेक्स्ट देखिएगा, ये है, बाकी इसको पढ़ लीजिएगा। ये प्रश्न देखेंगे। ओके, ये वाला देखिएगा। देखिए हाल ही में चर्चित पवन खर्रा पहाड़ या किस जिले में स्थित है? ऑप्शन यहाँ पर है, correct answer option number D Korba. Okay, याद रखिएगा। तो याद रखिएगा कि ये पवन खर्रा पहाड़ दोस्तों कोरबा जिला के अंतर्गत कटघोरा में स्थित है और यह छत्तीसगढ़ का हाइकिंग क्षेत्र है। ओके, बाकी हाइकिंग किसको बोलते हैं ये आप देख लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न ये है, हाल ही में चर्चित हुड़का हुड़के नृत्य किस जनजातियों के द्वारा किया जाता है? ऑप्शन यहाँ पर है, correct answer option number A Baiga. Okay, याद रखिएगा। तो ये हुड़का हुड़के नृत्य बैगा जनजातियों के द्वारा किया जाता है। ओके, याद रखना है, है ना, बैगा जनजाति, ये बिलासपुर के बैगा जनजातियों के द्वारा किया जाता है। ओके, चलिए नेक्स्ट प्रश्न ये है, देखिए किस जनजाति के लोग छिंद और जंगलों में बूटा छिंद की पत्तियां काटकर झाड़ू बनाते हैं? ऑप्शन यहाँ पर है, करेक्ट आंसर है दोस्तों option number B Pardhi. Okay, याद रखिएगा। तो पारधी जनजाति का जो है पैतृक व्यवसाय दोस्तों छिंद पत्ते से झाड़ू, चटाई और टहनियों की जो है टोकरियाँ बनाना कर बेचना है। और वही है कि पारधी जनजाति के लोग छिंद और जंगलों से बूटा छिंद की पत्तियां काट कर झाड़ू बनाते हैं। और धनतेरस व दिवाली के समय दोस्तों, धनतेरस व दीपावली के समय नया झाड़ू खरीदने की परंपरा है, इसीलिए छिंद झाड़ू की मांग बढ़ी है। ठीक है, तो ये किस जनजाति के द्वारा बनाई जाती है? तो पारधी। ओके, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। ये है और नॉइस अगर आएगा तो उसको इग्नोर करिएगा। ओके, देखिए वर्तमान में छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा चिड़ियाघर कौन सा है? ऑप्शन यहाँ पर है। Correct answer option number A है नंदनवन चिड़ियाघर। ओके, याद रखिएगा। तो याद रखिएगा कि प्रदेश में दोस्तों तीन जो है चिड़ियाघर है और सबसे बड़ा चिड़ियाघर नंदनवन में है। नंदनवन चिड़ियाघर रायपुर में है दोस्तों, वहीं मैत्री बाग भिलाई में है, ठीक है, दुर्ग जिला के अंतर्गत। कानन पेंडारी आपको पता ही है बिलासपुर में है। अगला देखिएगा कि वहीं राज्य में तीन जो है पक्षी विहार है। ध्यान दीजिएगा कि लामनी पक्षी विहार ये आपका जगदलपुर बस्तर, रहंगी पक्षी विहार बिलासपुर और गिधवा पक्षी विहार ये बेमेतरा में है। राज्य में दोस्तों ग्यारह जो है अभ्यारण्य है और जिसमें सबसे बड़ा तामोर पिंगला अभ्यारण्य है। और वर्तमान में तीन जो है टाइगर रिजर्व है, ठीक है, जिसमें अचानक मार, उदंती सीता नदी और इंद्रावती है। ओके, चलिए नेक्स्ट प्रश्न ये है। देखिए हाल ही में चर्चित कुम्हार पहाड़ी, दुल्हा दुल्ही पहाड़ यह किस जिले में स्थित है? ऑप्शन यहाँ पर है। करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी है कोरबा। ओके, याद रखिएगा। तो याद रखिएगा कि वनवास के दौरान दोस्तों श्री राम, माता जानकी और लक्ष्मण जी के साक्ष्य कोरबा जिले के करतला विकासखंड में स्थित सुअर लोट से लगी पहाड़ियों में है ना प्राचीन शैल चित्रों से मिले हैं और इसमें श्री राम जी के जो है आगमन के चिन्ह देखे जा सकते हैं। और यहाँ दुल्हा दुल्ही पहाड़ के शैल चित्रों में दोस्तों सीता हरण की कहानी देखी व पढ़ी जा सकती है। ठीक है, किस जिले में है आपका? कोरबा में। ओके, और यहाँ स्थित एक पहाड़ी को दोस्तों गिद्धराज पहाड़ के नाम से जाना जाता है, गिद्धराज पहाड़ कहते हैं, जिसमें महात्मा जटायु का आश्रम होना माना जाता है। और इसके पास ही दोस्तों कुंभज ऋषि का आश्रम था, इसे कुम्हार पहाड़ी भी कहते हैं। और वर्ष 2013 में सुवर्णलोट की पहाड़ियों में दोस्तों गुफा के द्वार पर प्राचीन शैलचित्र मिले थे। ठीक है, चलिए ये अगला प्रश्न है। देखिए छत्तीसगढ़ प्रदेश की सबसे बड़ी गजलक्ष्मी प्रतिमा कहाँ स्थित है? ऑप्शन यहाँ पर है। Correct answer option number A Bastar. Okay, याद रखिएगा। तो याद रखिएगा दोस्तों कि छत्तीसगढ़ की जो है, है ना, याद रखना है, प्रदेश की जो है सबसे बड़ी गजलक्ष्मी प्रतिमा बस्तर जिला स्थित चित्रकूट जलप्रपात के पास पूर्वी टेमरा के जंगल में स्थित है। और यह लोहांडी गुड़ा से छः किलोमीटर की दूरी पर पूर्वी टेमरा बस्ती है। याद रखना है, नल राजाओं द्वारा बनवाई गई थी ये मूर्ति, है ना, लगभग सत्रह सौ साल पुरानी है। और यहाँ के जो है भैरम जंगल में दूसरी और तीसरी शताब्दी की जो है विशाल लक्ष्मी मंदिर के भग्नावशेष हैं।
और गर्भगृह में भी स्थापित गजलक्ष्मी की जो ऊंचाई है चार फीट और चौड़ाई अट्ठाईस इंच और मोटाई ग्यारह इंच है। किस जिले में मिला है? बस्तर। ओके, याद रखना ये पूर्वी टेमरा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। और इसके अलावा यहाँ पर देख लीजिएगा कि मंदिर परिसर में भैरव, महिषासुर मर्दनी, भैरवी गणेश, स्कंद माता वाराही, ये तेरह जो है प्राचीन प्रतिमाएं हैं। ओके, देखिए हाल ही में चर्चित प्राचीन सती मंदिर यह किस जिले में स्थित है? ऑप्शन यहाँ पर है। Correct answer option number B है एमसीबी मनेन्द्रगढ़ चिरमिरी भरतपुर। ओके, याद रखिएगा ये प्राचीन सती मंदिर एमसीबी जिला में स्थित है, याद रखिएगा। और यही है कि यहाँ प्राप्त शिलालेख के अनुसार दोस्तों अर्जुन देव का चिरमिरी से मिले चौदह सौ पचास का शिलालेख के संबंध में उल्लेख करते हुए दोस्तों अनेक जो है प्राचीन मंदिर का जो है भग्नावशेष किले व बहुसंख्यक सती मंदिरों का उल्लेख किया गया है। ओके, देखिए सोमवती अमावस्या पर्व मनाया जाता है, ऑप्शन यहाँ पर है। Correct answer option number A विवाहित महिलाओं द्वारा। ओके, तो याद रखिएगा कि सोमवती अमावस्या पर्व विवाहित महिलाओं द्वारा पति की सलामती के लिए मनाया जाता है। और इस पर्व पर उपवास रखकर दोस्तों पीपल पेड़ की पूजा की जाती है और एक सौ आठ फेरे लगाए जाते हैं। ठीक है, और सोमवती अमावस्या के दिन पीपल पेड़ में दोस्तों भगवान विष्णु व माता लक्ष्मी जी का वास माना जाता है। ओके, देखिए किस जिले के एक प्राचीन स्थल को भक्त पंडरा पखना के नाम से जानते हैं? ऑप्शन यहाँ पर है। Correct answer option number D Narayanpur. Okay, याद रखिएगा, याद रखिएगा दोस्तों कि आपका नारायणपुर जिले के एक प्राचीन स्थल को भक्त जो है पंडरा पखना के नाम से जानते हैं। और यह पौराणिक स्थल बस्तर के रक्षक देव बाबा है ना राव देव का जो है विश्राम स्थल है ये। और मान्यता है कि बाबा राव दोस्तों है ना बाबा रावदेव घोड़े पर विचरण करते हैं और समस्त प्राणियों की जो है और फसलों की रक्षा करते हैं। और इस स्थान पर है ना सफ़ेद पत्थर होने के कारण इसे पंडरा पखना कहा जाता है। ठीक है, देखिए हाल ही में चर्चित गुप्तेश्वर धाम या किस नदी के किनारे स्थित है? ऑप्शन यहाँ पर है। Correct answer option number A Sabari. Okay, याद रखिएगा। तो याद रखना है कि छत्तीसगढ़ और उड़ीसा प्रांत के मध्य बहने वाली दोस्तों सबरी नदी, जिसे कोलाब नदी भी बोलते हैं, इनके किनारे गुप्तेश्वर धाम स्थित है। और पौराणिक मान्यता यह है कि भगवान राम जी ने दंडकारण्य में दोस्तों अपने वनवास काल के दौरान इस गुफा में चातुर्मास दोस्तों व्यतीत करते हुए भगवान भोलेनाथ की आराधना की थी। और इस शिवालय के बगल में दोस्तों कारी गाय नामक प्राकृतिक गुफा है। और लोक मान्यता है कि भगवान राम, माता सीता और लक्ष्मण लक्ष्मण जी दोस्तों इसी गुफा में रहते, ठीक है, रहते थे। और याद रखना गुफा के भीतर एक छोटा शिवलिंग भी है जिसके ऊपर लगातार चट्टानों से रीस कर दूधिया जल टपकता रहता है, इसीलिए इस इसे गाय की गुफा कहा जाता है। ओके, और ये जो स्थल है छत्तीसगढ़ और उड़ीसा में दोस्तों अमरनाथ गुफा के नाम से चर्चित है, है ना। चलिए देखिए, छत्तीसगढ़ में किसान धान कटाई के अंतिम चरण में कौन सी परंपरा निभाते हैं? तो यहाँ पर हम ऑप्शन को देखते हैं और सही आंसर ऑप्शन नंबर बी है बढ़ौनी। ओके, याद रखिएगा, ध्यान दीजिए। देखते हैं कि छत्तीसगढ़ में जो है कृषि से संबंधित किसान जो है भिन्न भिन्न परंपरा और त्यौहार को मनाते हैं, जिसमें अन्न की पूजा की जाती है। और ऐसे ही दो परंपरा का नाम है दोस्तों बढ़ौनी और मुठ लेना। ठीक है, ध्यान दीजिएगा, पूछा जा सकता है एग्जाम में। तो मुठ लेना क्या है? मुठ लेना मतलब दोस्तों कटाई या लुआई कार्य जो है प्रारंभ करने से पहले दोस्तों खेत में जो है परंपरा के अनुसार पूजा की जाती है और पूजा करने के बाद मुठ या मुट्ठी भर दोस्तों है ना धान को काट कर लुआई का जो कार्य है, लुआई या कटाई का जो कार्य है ये किया जाता है। इसको ही क्या बोलते हैं आपका मुठ लेना बोलते हैं। ओके, और बढ़ौनी, ध्यान दीजिए कि बढ़ौनी जो है ये परंपरा धान कटाई या लुआई का जो है अंतिम चरण होता है। और इस परंपरा में दोस्तों अंत में जो है धान की जो है पूरा फसल ना काटकर थोड़ा सा छोड़ दिया जाता है, इसको ही क्या बोलते हैं आपका बढ़ौनी बोलते हैं। ठीक है, याद रखिएगा कि मुठ लेना क्या है और बढ़ौनी क्या है। ये अगला प्रश्न है। देखिए, हाल ही में चर्चित माँ शांता देवी गुफा किस जिले में स्थित है? तो इम्पोर्टेंट प्रश्न है ये भी, ध्यान दीजिए। यहाँ पर ऑप्शन है, सही आंसर ऑप्शन नंबर सी है धमतरी। ओके, याद रखिएगा। तो याद रखिएगा दोस्तों कि माँ शांता देवी की जो है गुफा ये आपका धमतरी जिला के सिहावा में स्थित है। और माँ शांता जी दोस्तों भगवान श्री राम जी की जो है बहन थी, याद रखिएगा बहन। ओके, जिनका जो विवाह है श्रृंगी ऋषि से हुआ था, ध्यान दीजिएगा। और सिहावा के समीप ही दोस्तों श्रृंगी ऋषि का आश्रम है, याद रखना है कि वहीं पर जो है माँ शांता का गुफा है। ओके, ध्यान दीजिएगा, है ना। तो श्रृंगी ऋषि का जो है मतलब क्या संबंध है उनका, तो ये भी आप कमेंट्स में बताइएगा। ठीक है, याद रखिएगा कि माँ शांता देवी गुफा किस जिले में है आपका? धमतरी में। ओके, चलिए अगला देखिएगा, ये है, ध्यान दीजिए इसको। देखिए, हाल ही में चर्चित तीर्थग्राम तीर्था यह किस जिले में स्थित है? तो ऑप्शन को हम यहाँ पर देखते हैं। सही आंसर ऑप्शन नंबर बी है बस्तर। ओके, चलिए इसके संदर्भ में जितने भी पॉइंट बताए जाएंगे ध्यान दीजिए इसको। तो तीर्थग्राम तीर्था ये आपका बस्तर जिला के अंतर्गत आपका चित्रकूट में स्थित है, याद रखिएगा चित्रकूट। और आपको पता ही है कि इंद्रावती है ना नदी को बस्तर का जो है बहता हुआ इतिहास माना जाता है। और इसके उत्तर में जैन तीर्थंकरों की जो है आराधना होती थी। और वही है कि इस नदी के किनारे कई मूर्तियां प्राप्त हुई हैं, ठीक है, जैन तीर्थंकरों की। और यहीं पर कई मुनियों ने जैन ग्रंथों की रचना की थी। ओके, मान्यता ये है कि जैन मुनि नदी किनारे की जो है बस्ती में तीर्थंकरों की आराधना करते हुए जीवन व्यतीत किए थे और वहीं दोस्तों तीर्थग्राम अब तीर्था कहलाता है, ठीक है, याद रखिएगा तीर्था। ओके, और इस स्थल पर उल्लेख दोस्तों याद रखना है 1800 साल पहले के जो ग्रंथ है ब्रह्म पुराण में मिलता है, ठीक है। तो इस स्थल का जो उल्लेख है क्या ना किस पुराण में मिलता है आपका, ब्रह्म पुराण में। ओके, पूछा जा सकता है एग्जाम में। ओके, और पुराण के अनुसार दोस्तों इस क्षेत्र में भगवान विष्णु जी का जो है ये चक्र घूमा हुआ था, ठीक है, घूमा था। और इस क्षेत्र का नाम जो है है ना चक्र तीर्थ पड़ा, ठीक है। इसी कारण क्या है इस क्षेत्र का नाम चक्र तीर्थ पड़ा, जो कालांतर में दोस्तों है ना क्या चित्रकूट हो गया, ठीक है। चक्र तीर्थ का है ना अपभ्रंश क्या हो, चित्रकूट हो गया। और कालांतर में यहाँ छिंदक नागवंशी राजाओं ने दोस्तों इसके समीप इंद्रावती नारंगी नदियों के संगम पर एक दुर्ग बनाया जो चक्रकोट के नाम से प्रसिद्ध हुआ। ओके, और इसको भी याद रखना है कि राष्ट्रकूट वंश के जो है राजा नृपति जो है दंती दुर्ग के एक अभिलेख और बस्तर अंचल के जो है है ना बस्तर के जो है याद रखना है नाग नृपति वल्लभराज के ताम्रपत्र में इसका उल्लेख है, जो कि बारसूर के ग्राम उपेट से प्राप्त हुआ है। कहाँ? उपेट से प्राप्त हुआ है। ओके, और याद रखिएगा कि इसको भी है ना देखिए कि पद्मगुप्त परिमल द्वारा लिखित ग्रंथ नौ है ना शाह शांक चरित्र में भी इसका जो है विवरण मिलता है, ठीक है। तो इतना पॉइंट है, इसको याद रखिएगा। ओके, चलिए।